हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है वो बहुत amazing होने वाली है। आज की वीडियो बहुत amazing इसीलिए है क्योंकि मैं आज की वीडियो में आपको WhatsApp की कुछ ऐसी सेटिंग्स के बारे में बताने जा रहा हूँ जिनके बारे में शायद मे बी आपको पता ना हो, मे बी आपको पता हो। तो अगर आपको पता हो तो so you can skip the video. अगर आप एक्सपर्ट हैं तो now you can skip the video. But अगर आप बिगनर्स हैं या फिर आप इंटरमीडिएट हैं, इंटरमीडिएट कहने का मतलब बिगनर भी हैं और बीच के भी जिनको नहीं पता WhatsApp की ज़्यादा सेटिंग्स के बारे में, तो मैं आपको कुछ डिटेल में बताऊंगा WhatsApp की सेटिंग्स के बारे में। ओके दोस्तों, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे दोस्तों, अपना WhatsApp खोल लेता हूँ मैं। ओके दोस्तों, तो यहाँ पे दोस्तों इस तरीके से आपको पता होगा, मैं अब स्टार्टिंग से बता देता हूँ। यहाँ पे थ्री डॉट पे जाने के बाद यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन आता है। सेटिंग के ऑप्शन पे आने के बाद यहाँ पे कुछ बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो सेटिंग्स में आती हैं, जैसे कि account setting, chat, notification, data storage और हेल्प। ओके दोस्तों, इनवाइट अ फ्रेंड भी ऑप्शन होता है, इसको अभी हम स्किप कर देते हैं क्योंकि इनवाइट अ फ्रेंड का मतलब होता है अगर आप अपनी किसी फ्रेंड को इनवाइट करना चाहते हैं WhatsApp पे तो आप इस पर क्लिक करके कर सकते हैं। सबसे पहले आते हैं अकाउंट पे। अकाउंट पे दोस्तों प्राइवेसी का ऑप्शन होता है। प्राइवेसी के ऑप्शन पे जाके आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे अपना लास्ट सीन, एवरीवन, यहाँ पे तीन ऑप्शन होते हैं, everyone, my contact, nobody, जिसे आप मैनेज कर सकते हैं। ओके दोस्तों, किसको आप दिखाना चाहते हैं, हर किसी को दिखाना चाहते हैं, जिनका नंबर कॉन्टैक्ट में सेव है उनको दिखाना चाहते हैं या फिर किसी को नहीं। ओके दोस्तों, ऐसा ही प्रोफाइल फ़ोटो के लिए होता है और ऐसा ही अबाउट सेक्शन के लिए होता है। ओके दोस्तों, स्टेटस, स्टेटस भी आप मैनेज कर सकते हैं किसको दिखाई देना चाहिए, माय स्टेटस या फिर जिसके भी अकॉर्डिंग आप सेलेक्ट करना चाहते हैं। ओके दोस्तों, रीड रिसिप्ट। ओके दोस्तों, इसका मतलब जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ, if turn off you would not send और रिसीव, सेंड और receive read receipt, read receipt are always send for group chat. Okay दोस्तों, इसका कहने का मतलब क्या होता है दोस्तों, अगर आप इसे चालू रखेंगे तो क्या होगा, वहाँ पे जाके जो भी मैसेज होगा तो वो वहाँ पे शो हो जाएगा कि मैसेज आपने सीन कर लिया है। अदरवाइज़ इसको और ध्यान रखिएगा, ये दोनों तरफ से होगा, ये एक तरफ से नहीं होगा। अगर आप इसे बंद कर देंगे तो सामने वाले को पता नहीं चलेगा आपने कब उनका मैसेज सीन कर लिया है और ना आपको पता चलेगा। ओके दोस्तों, तो इसे आप यूज़ कर सकते हैं। इसलिए ग्रुप, ग्रुप का ऑप्शन ये किस लिए होता है दोस्तों, ग्रुप का ऑप्शन होता है आप यहाँ पे जाके सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपके ग्रुप, जैसे कि कोई अननोन पर्सन आपको ग्रुप में ऐड कर रहा है तो आप अपने आप को उस चीज़ से स्किप कर सकते हैं। आप क्या कर सकते हैं कि माय कॉन्टैक्ट पे जाके इसे सेलेक्ट कर सकते हैं। माय कॉन्टैक्ट, इससे क्या होगा, आपके कॉन्टैक्ट में जो भी लोग सेलेक्टेड हैं, जो भी लोगों का नंबर सेव है, वही लोग आपको ग्रुप में ऐड कर पाएंगे। कभी-कभी क्या होता है, आपकी सेटिंग एवरीवन होती है और कोई भी अननोन पर्सन आपको ग्रुप में ऐड कर लेता है, तो यहाँ से आप अपने आप को सेव कर सकते हैं। ब्लॉक कॉन्टैक्ट, अगर आपने बहुत लोगों को ब्लॉक कर रखा है, आपको पता नहीं है, तो वो यहाँ से जाके आप पता कर सकते हैं कि कितने लोगों को आपने ब्लॉक किया है। ओके दोस्तों, फिंगरप्रिंट अगर आप, अ, करना चाहते हैं तो फिंगरप्रिंट का ऑप्शन भी WhatsApp पे है, यहाँ से जाके आप इसे इनेबल कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो अच्छी है ये सेटिंग्स।
इसके अलावा सिक्योरिटी है सेटिंग, सिक्योरिटी सेटिंग में जाएंगे। सिक्योरिटी सेटिंग में जाने के बाद आप सिक्योरिटी से रिलेटेड यहाँ पे अपना एंड टू एंड एनक्रिप्शन कर सकते हैं। ओके दोस्तों, इसके अलावा two step verification, two step verification WhatsApp अपने तरफ से प्रोवाइड कराता है। इसमें क्या होता है, आपको ये टू स्टेप वेरिफिकेशन प्रोवाइड कराता है, यानी कि यहाँ पे आप कुछ अपना एक तरीके से लॉक लगा सकते हैं WhatsApp पे टू स्टेप वेरिफिकेशन पे, जैसा कि मैंने भी लगा रखा है। आप इसे इनेबल करना चाहें इनेबल कर दीजिए, ये आपसे टू स्टेप वेरिफिकेशन मांगेगा, पिन मांगेगा, देन आप रजिस्टर हो जाएंगे और जब भी WhatsApp खोलेंगे वो चीज़ आपको शो होगी। चेंज नंबर, इन केस अगर आप चेंज करना चाहते हैं अपना WhatsApp नंबर, आपने देखा होगा बहुत लोग चेंज कर लेते हैं अपना WhatsApp नंबर, तो वो आप यहाँ से डायरेक्ट चेंज कर सकते हैं। ओके दोस्तों, डिलीट करना चाहते हैं अपना अकाउंट तो डिलीट भी कर सकते हैं और इसके अलावा अकाउंट की इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो वो यहाँ पे आके आप देख सकते हैं। ओके दोस्तों, बैक आ जाते हैं। इसके अलावा चैट का ऑप्शन रहता है दोस्तों, चैट के ऑप्शन में जाके थीम अगर आप लाइट या डार्क कुछ करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। ओके दोस्तों, डार्क पे जाके इस तरीके से ये डार्क हो जाएगी और लाइट पे जाके इस तरीके से लाइट हो जाएगी। वॉलपेपर अगर आपको चेंज करना है तो वॉलपेपर आप गैलरी के अनुसार या फिर WhatsApp की जो डिफ़ॉल्ट होते हैं उसके लिए या फिर जो भी आप सेलेक्ट करना चाहते हैं वो सेलेक्ट कर सकते हैं। WhatsApp की लाइब्रेरी भी है यहाँ पे, इस तरीके से इन्हें सेलेक्ट कर सकते हैं। तो काफ़ी amazing है ये। ओके दोस्तों, enter is send, enter is send setting क्या है दोस्तों? एंटर इज सेंड सेटिंग मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों। एक बार मैं इसे इनेबल कर देता हूँ। ओके दोस्तों, अब मैं किसी चैट पर जाता हूँ दोस्तों, अब मैं किसी भी चैट पर जाऊँगा इस तरीके से। ओके दोस्तों, अब दोस्तों मैं यहाँ पे कुछ भी टाइप करूँगा हाई, तो यहाँ पे देखिए ये ऑप्शन है इस तरीके से। मैं जैसे इस पर क्लिक करूँगा, ये जो ब्लू कलर का नीचे बार बार मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ, यहाँ पे क्लिक करके ये मैसेज सेंड कर दिया जाएगा। ओके दोस्तों, ये एंटर बटन को इनेबल करता है मैसेज सेंड करने के लिए। ओके दोस्तों, अगर आप इसे डिसेबल करना चाहें तो इसे डिसेबल भी कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो काफ़ी amazing है ये सेटिंग इसकी, जिसके बारे में ज़्यादा लोग नहीं बताते। मीडिया विजिबिलिटी होती है कि जो भी लोग आपको कुछ भी फ़ोटोज़ वगैरह या फिर वीडियोज़ वगैरह भेज रहे हैं वो आपके गैलरी में शो होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, तो वो आप यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। फ़ॉन्ट साइज़ आप मीडियम लार्ज वगैरह करना चाहते हैं वो यहाँ से कर सकते हैं। बैकअप चाहते हैं अपनी जो भी WhatsApp चैट है तो उनका बैकअप आप यहाँ से ले सकते हैं। ओके दोस्तों, चैट के बाद यहाँ पे नोटिफिकेशन का ऑप्शन आता है। नोटिफिकेशन का ऑप्शन में सबसे ऊपर आता है कन्वर्सेशन टोन्स। कन्वर्सेशन टोन्स क्या होता है दोस्तों, इनकमिंग एंड आउटगोइंग। आप मैसेज कर रहे हैं लोगों से और ड्यूरिंग द कन्वर्सेशन आवाज़ आती है टू टू, वो जो आवाज़ आती है उसको आप यहाँ से डिसेबल या इनेबल कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो काफ़ी अच्छी है ये सेटिंग, इसे भी आप यूज़ करके देख सकते हैं। बाकी मैसेज नोटिफिकेशन है, वाइब्रेट होनी है या पॉपअप नोटिफिकेशन आनी चाहिए या नहीं आनी चाहिए, वो सब आप यहाँ पे मैनेज कर सकते हैं। ओके दोस्तों, इसके अलावा ग्रुप की नोटिफिकेशन भी यहाँ से आप मैनेज कर सकते हैं। ओके दोस्तों, कॉल के लिए यहाँ पे इन्होंने ऑप्शन दे रखा है कौन सी कॉल आप चाहते हैं WhatsApp पे जो भी कॉल आती है वाइब्रेट होना चाहिए या नहीं, ये भी आप मैनेज कर सकते हैं।
देन इसके अलावा डिलीट एंड डेटा स्टोरेज, यहाँ पे जाके आप डिलीट कर सकते हैं अपनी डेटा स्टोरेज को, मैनेज कर सकते हैं। ओके दोस्तों, क्या होता है दोस्तों, आप जो भी आपके मोबाइल में कुछ इस सेटिंग की मदद से यहाँ पे देख सकते हैं when using mobile data. Okay दोस्तों, आपके दोस्तों ने आपको कुछ डेटा भेजा है। ओके दोस्तों, डेटा कहने का मतलब फ़ोटो भेजे हैं, वीडियोस भेजिए, वो ऑटोमेटिकली डाउनलोड होने चाहिए या नहीं डाउनलोड होने चाहिए, आपका मोबाइल डेटा चालू है या नहीं है, वाईफाई पे है तब चालू होना चाहिए, ये डिपेंड होता है यहाँ पे। ओके दोस्तों, व्हेन यूजिंग मोबाइल डेटा, आप यहाँ पे जाके सेलेक्ट कर सकते हैं कि मोबाइल डेटा चालू हो तो वो ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो जाए। तो एक तरीके से ये ऑटोमेटिकली के लिए ये ऑप्शन गिवन है यहाँ पे। व्हेन कनेक्टेड ऑन वाईफाई, जैसे ही वाईफाई पे कनेक्ट होगा वो यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं जो चीज़ आपको डाउनलोड करनी है। रोमिंग में आप सेलेक्ट कर सकते हैं, सेलेक्ट करना चाहते हैं तो। ओके दोस्तों, अब दोस्तों एक ऑप्शन है यहाँ पे जिसके बारे में बहुत ही कम लोग बताते हैं, ये है डेटा यूजेस। दोस्तों कॉल के लिए बहुत सारा डेटा यूज़ होता है जब भी आप WhatsApp की कॉल करते हैं, तो आप यहाँ पे जाके उस डेटा को रिड्यूस कर सकते हैं इस सेटिंग को इनेबल करके। ओके दोस्तों, तो काफ़ी अच्छी है ये सेटिंग, इसे यूज़ करके ज़रूर देखिएगा। ओके दोस्तों, तो उम्मीद है काफ़ी कुछ मैंने आपको इसके बारे में बता दिया। WhatsApp की बहुत सारी सेटिंग, इवन सारी सेटिंग काफ़ी है, फिफ्टी परसेंट बता दी हैं, और बहुत सारी सेटिंग्स ऐसी भी हैं जो शायद आपको ना पता हो, इनके बारे में मैं आपको फ्यूचर में बताऊंगा। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।